नमस्कार दोस्तों मैं हूँ कंचन रेसिपी प्लानेट चैनल में आप सब का बहुत बहुत स्वागत है आज हम इस उडियो में रेस्टरन जैसा पनीर मसारा बनाएंगे बहुत स्वाधिश्ट बनता है आपको बहुत पसंद आएगा तो आप इससे बना के जरूँ ट्राइ की भुण लाल मिर्च यहां heto थोड़ा बूनेंगे दो प्याज लंबे के लेश्बू शुआइस में कटे लसन की कुछ कली थोड़ा साध्रक दो हरी मिर्च नको थोड़ा बूनेंगे अभी प्यास थोड़ा बून गया है अभी इसमें डालेंगे पांच काजू और बड़े ताकि थोड़े से टमाटर गल जाए अभी टमाटर सॉप्ट हो गए है अभी हम ग्यास बंद कर देते हैं और इसको थंडा होने देते हैं अभी यह थंडा हो चुका है अभी हम इसको एक मिक्सर के वर्तन में डालेंगे और इसका स्मूध सा पेष्ट बनाएंगे यह देखी इ अन्छा पाल्म टमाटर अभी हम इसको चानेंगे क्वे तक इसके यह लए मसाले के वड़े फिसस हो तो तो पनाएंगे तहां यह से देखा कि गए 500 था खोड़े हें ऐसे बड़े हैं रहता है negotiation जाते हैं इसम्माटर ब्शास के अले घंण जातले कि Ferguson में फ्यांकि तर शीक् तेल लालेंगे, 1.5 टीस्पून जीरा, 1 टेश पत्ता, 1 टीस्पून लालमेश पाउडर, 1.5 टीस्पून हल्दी पाउडर, 2 टीस्पून धनिया पाउडर, सुके मसाले रालते समय गयास को बिल्कुल कम कर दिजिए, नहीं तो मसाला निचे से जल जाएगा, अब इसके अंदर आलेंगे हम यह पेस्ट, इस मसाले को तेल छूटने तक लो फ्लेम पे भूनेंगे, यह देखें मसाला तेल छोटने लगा है, अब इसमें डालेंगे 2 टेबल स्पून फ्रेश क्रीम, अब भरकी भी मलाई ले सकते हैं, अब तेजपता निकाल सकते हैं, अब मसाला साइल छोटने लगा है, अब यहापे 500 ग्राम पनीर कटकर के लिया है, यह डालेंगे, पानी तीज़पून गरम मसाला यहां पर मैंने एक टेबल स्पून पनीर को क्रश करके लिया है यह डालेंगे अभी हमें डालेंगे कस्दूरी मेति क्रश करके और अभी डालेंगे स्वादानुसार नमक पकने देते हैं यह देखिए इसको अच्छे से उबा ला गया है अब स कि यह कितना अच्छा बना है आप इसे इस तरह कैसे बनागे जरूर ट्राइ कीज़े और कमेंट सेक्शन में कमेंट करको जरूर बताइए और अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब कि यह थे तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के व्योकर क्लिक करना के मोबाल पर आ सके फिर मिलते हैं ऐसी नहीं रेसिपी के साथ तब तक लिए नमस्कार